बात करें अगर अब सोयबीन की तो सोयबीन का जनवरी वैदा देख रहे हैं इस समय बासर सो असी पर ट्रेड करता नजर आ रहा है बासर सो असी का ही हाई लगा चुका है एक फीस्दी की तेजी है हम देख रहे हैं कि सोयबीन का जनवरी वैदा 600 के उपर ट्रेड करता नजर आ रहा है 6280 कहा ही लगा चुका है अगर तेजी जानी रही तो हो सकता है कि जो सोयवीन का वाइदा बजार है वो आज 600 के उपर की क्लोजिंग दे दे या फिर 600 के आज़ पास भी क्लोज होता नजर आ है हाला कि हम देख रहे हैं कि हाला कि हम देख रहे हैं कि जो सोयवीन का वाइदा बजार है 6360 के आज़ पास यसी 20 पॉइंट की दूरी है लेकिन 6360 के अगर सस्टेन हो जाती है सोयवीन तो हो सकता है कि सोयवीन में ओपी सर्कुट भी लगते नजर आ जाए अगले कारवारी सब्ता या पिर हो सकती कि हलकी सी कर्यक्शन भी बंती नजर आ जाए आपको बतातें कि विदेशों में सोयवीन की कीमतों में तेजी का ही रुजान है जिसकी बजा से तेल तीरन के बजार पर भी हमने तेजी आते भी देखी है और उसी काई असर है हम देख रहे हैं कि सोयवीन की कीमतें तेजी की और उठती नजर आई है अज दरसल जब से सेवीन ने फैसल लिया था कि साथ कमूनिटीज बेन कर दी जाएंगी वाइदा बजार में जिन में से रिफाइंड सोय तेल भी था उसका असर सोयवीन की कीमतों पर पड़ता नजर आया था और हमने देखा था कि दो से तीन दिन तक तो बजार ला निशान पर ट्रेड कर रहा था लेकिन फिर उसके बाद देखा है कि हमने सोयवीन की कीमतों में निचले स्थरसर खरीदारी निकली सोयवीन पहले अर्सट सो पर थी फिर पैंसट सो पर गई सेवी के फैसले के बाद नीचे में धणाम होती भी छपपन सो तक ट्रेड करती नजर आई लेकिन खरीदारी भी निकली है नीचले स्थरसे सोयवीन की कीमतों में व्यादा बाजार में खरीदारी भी देखने को मिली है दरसल जो भारत है खादे तेलों के मामले में पून रूप से अभी आत्म निर्वर नहीं हुआ है और अपने जरुवत का बहुत बड़ा हिस्सा खादे तेलों का भारत विदेशों से आयात करता है तो अगर विदेशों में कुछ भी घटबड होती है सरासी भी हलचल होती है खादे तेल के बजार में या फिर प्राइस अपडाउन जाते हैं तो उसका असर भारत में भी उसी अनुपात में पड़ता है तो अगर सोयबीन की मंदी तेजी कोई रोक सकता है तो वो विदेश है या फिर कोई कंट्रोल कर सकता है तो वो विदेश ही है अभी हमने देखाय था कि सरकार ने पामुलीन की जो ड्यूटी है वो घटा दी थी जिसका बाद हमने देखा था कि खादे तेलों में हलकी नर्मी तो बंती नज़र आई लेकिन फिर से मलेशिया में उसी अनुपात में खादे तेलों के दाम बढ़ा दिये गए तो उसका असर इतना खास देखने को नहीं मिला और पहली बार नहीं हुआ है जब सरकार ने खादे तेलों पर ड्यूटी में कटोती की हो और विदेशों में उसी अनुपात में दाम बढ़ा दिये गए हो विदेशों में भी पता है कि भारत खादे तेलों में आत्म निर्बर नहीं है तो वो भी अगर भारत में खादे तेलों में कटोती होती है बात करें सोयबीन की तो सोयबीन में आपको बता दें कि विदेशों में जो क्रॉप है उसकी स्थिती भी थोड़ी असमंजस की बनी हुई है अभी पूरी तरह से साफ नहीं हुआ है कि विदेशों में सोयबीन की जो फसले है वो जाद रहेंगी कम रहेंगी प्रोडक्शन कैसा रहेगा overall हाला कि अगर भारत की प्रोडक्शन की बात की जाए सोयवीन की तो भारत में सोपा ने अपने सर्वे में हाली में आकड़ा दिया था लगवग 119 लाक टन के आसपास का यानि कि पिछले साल के मुकावले लगवग 14-15 फीजदी सोयवीन इसमार जादा रह सकती है लेकिन उसके बाद आकड़ा आने के बाद हमने ये भी देखा था कि सोयवीन की फसले बड़े पैमाने पर खराब दी हुई थी तो अभी देखने ये भी होगा कि overall आकड़े अभी घड़ते हैं तो कहां तक घड़ते हैं जादा डेफिशेंसी रहती है या फिर सप्लाई के मुकावले डिमांड की मुकावले जो सप्लाई है सोयवीन की वो ठीक ठाक रहती है हाला कि अगर विदेशों में तेजी बनती रही तो सोयवीन की कीमतों में भी तेजी बनती जरूर नजर आगी और अगर इसको एक दूसरे नजरी से देखा जाए खादे तेलों के नजरी से तो सरसो का एक्जामपल लेते हैं जैसे कि हमने पहले भी देखा था कि सरसो का जो स्टॉक था भारत में काफी कम बचा हुआ था और जो भी था किसानों के इपास था जब से ओमी करौन आया सब को डर लग गया और किसानों ने भी अपनी सरसो की बिक्वाली धीरे-धीरे ऊपरी स्टरों पर कर दी इस बार सरसो ने किसानों को काफी अच्छा मुनाफ़ा भी दिया लेकिन अब देख रहे हैं कि धीरे-धीरे देश का जो सरसो का स्टॉक था वो इस्तमाल में आ चुका है और अभी इस समय स्टॉक नहीं है और अगर हुआ भी तो वो भी नाम मात्र के लिए होगा ऐसे में सरसो की जो बुवाई है इस बार एक महीना लेट हुई थी और एक महीना देली से ही आवक आएंगी लगबग मार्च के मध्य तक या मार्च के अंद तक आवके मंडियों में देखने को मिलेंगी सरसो की अभी महीने अभी जनवरी फरवरी मार्च लगबग 2-3 महीने का समय बाकी है सोईब्मिया सरसों की आवर के आने मंद्डियों के अंदर और तब-तक खाद ये तेलों की जो स्थिती है मारकिट में, मारकिट्स के अंदर और जो कीमते हैं वो ठोड़ी टाइट रह सकती है यानि, की कीमतों में बड़त देखने को मिल सकती है और इसी का ही असर अन्य खादर तेलो समेच सोयबीन की कीमता पर भी पड़ता नजर आ सकता है तो overall रुजहान अभी हाल फिलाल में जो expert हैं वो तेजी का ही बता रहे हैं सोयबीन में अगर जादा तेजी नहीं रहेगी तो जादा गिरावड भी नहीं रहेगी हमारी जो expert हैं केडिय एडवाइजरी के director अजे केडिय उनके मताबिक सोयबीन 5800 से नीचे जाती भी जादा नहीं दिखती है और उपर में 1400 तो ये जो एक range रहेगी अठावन सो से लेकर 6400 की सोयबीन की कीमतों में अभी हाल फिलाल में देखने को मिलती रहेगी हाला कि अजे केडिय के मताबिक अभी long term में उनके अनुसार जो सोयबीन है वो तेजी दिखरा सकती है वो अभी भी सोयबीन को लेकर positive ही है अपर प्रफ्ड़ टो ये इंद आने को में अभी है